रूसी नौसेना दिवस के मौके पर राशपती व्लादिमीर पुतिन ने अमेरिका को खुली चेतावनी दी है पुतिन ने साफ चब्दों में कहा है कि अगर अमेरिका जर्मनी में लंबी दूरी की मिसाले तैनाद करता है तो रूस अमेरिका तक मार करने वाली मध्यंदूरी के परमाडू हत्यारों का उत्पादन फिर से शुरू कर देगा का घ cell है आर व्मार क के आर शर्म कींदोन ए बार का पिर शो ह worse अबना वहा है ले की और वियु झेते इस की तो इसक फ्रा लोग video के अaczर दोग? प्लकली फिर्शे बंगरे श डिल प्याट न झातल शो to stop तेसरे नाहें वाज़ी शेल की आशाओने नाके और चाहिए हैं आप मेरीका को पुतिन की धंगी इसलिया थी क्योंकि अमेरीका ले नेटो और यूरेपीय रख्शा को देखते हुए जर्मनी में लंभी दूरी तक मार करने की शम्तावाली मिसाइलों की तैनाती की गोश्चन की है इन मिसाइलों को 2026 में तेनात किया जाना है ऐसे में पुतिन ने कह दिया है कि अमेरिका के इस कदम से रूस मध्यम और कम दूरी की परमाडू सक्षम मिसाइलों का उत्पादन फिर से शुरू कर देगा पुतिन ने अपने संबोधन में कहा कि अगर अमेरिका ये कदम ग्रोप में अमेरिकी मध्यम दूरी की पर्शिंग मिसाइलों की तैनाती से सम्मंदित कोल्ड वॉर की घटनाओं की याद दिलाती है अब देखना ये होगा कि अमेरिका पुतिन की इस धंकी का क्या जवाब देता है बिरो रिपोर्ट भारत तक पोट्स्ट्री के अपनाप झाल वाद दिलाओं की तैनापी के अवाब देता है ।